दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे प्रानयाम का अभ्यास जिनको की आप खाना खाने के बाद कर सकते हैं जी हाँ, नॉर्मली आपने सुना होगा कि खाना खाने के बाद योग का अभ्यास नहीं करना चीए यानि प्रानयाम और आशनों का अभ्यास नहीं करना चीए लेकिन कुछ ऐसे आशन और प्रानयाम हैं जिनको की आप खाना खाने के बाद भी अभ्यास कर सकते हैं इन प्रानयाम का अभ्यास अगर आप निरंतर करते हैं तो आपका डाइजेशन तो बहतर हो गही होगा साथ ही मानसिक तनाव कम होगा आपने अक्सर देखा होगा जब आप बहुत ठके हुए होते हैं शारीरिक और मानसिक रूप से जब आप बहुत चिंत चिंतित होते हैं बहुत स्ट्रेस्ट होते हैं या आपकी नींद जो है वो गडबड हो जाती है यानि नींद बड़ी कोशिश करने के बाग भी नींद नहीं आती तो इन प्राणयाम का अभ्यास करने से मांसिक तनाव कम होगा शारीरिक तनाव कम होगा आप चिंता मुक्त महसूस करेंगे इसके लाबा आपकी नींद जो है और भी गहरी आएगी जब नींद गहरी आएगी तो आटमेटिकली प्रकृती ने हम सभी को इस तरीके से डिजाइन किया है कि नींद जितनी गहरी उतना आच्छा डाइजेशन इन प्राणयाम का अभ्यास आप खाना खाने के 5-10 मिनट बाद जैसे ही आप फारिक हो जाएं उसके बाद इन प्राणयाम का अभ्यास कर सकते हैं अब इन प्राणयाम का अभ्यास करने से जो बेनिफिट हैं जो लाब हैं वो यहीं तक सीमित नहीं रह जाते बलके इन प्रानयाम का अभ्यास आप जब करते हैं तो आपके शरीर में जो हॉर्मोन्स का सिक्रीशन है वो बहतर होता है मानसिकतना कम होगा क्योंकि जो आपका मन है जो आपका ब्रेन है यहीं से तो सारे हॉर्मोन्स का जो सिक्रीशन है वही कंट्रोल होता है और आप बहुत जादा स्ट्रेस में हैं, तो वो हर्मोन की सिक्रेशन में भी गड़बड़ी होती है, आपकी इम्मुनिटी बूस्ट होगी, आप जो भी खाया पिया है वो अच्छी तरीके से डाइजेस्ट होगा, आपके हाट के लिए, आपके लंग्स के लिए बहुत बहु आपके लिए बड़ी फायदेमंद होने वाली है, आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल में पहली बार आए हैं और अगर चैनल को सब्सक्राइब बूस्ट है नहीं किया है, तो अभी इसी वक्स चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाएए, नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपनी यूट्यूब चैनल योगाविद शहीदा में, दोस्तों कैसे हैं आप सभी, तो सबसे पहले हम ऐसे पालती मार कर, क्रोस लेक पोजीशन पर सुखासन में बैठ जाएंगे, आप चाहें तो एक पिलो के उपर भी इस तरीके से बैठ जाएं, इससे क्या होगा, कमर उपर है, गुटना नीचे है, तो इससे क्या होगा, कि रेड की हड़ी को सी अब्द का उचारन करेंगे, और इस उचारन करते वक्त, मतलब चैंटिंग करते वक्त, इसकी जो जंजनाहट है, वाइब्रेशन है, इसको पूरे के पूरे फोर हेड रीजन पर महसूस करेंगे, आखों को बंद कर लें, चेहरे को एकदम रिलाक्स रखें, अपने शोल्ड साज ले साज ले मैं दो बार और कर रही हूँ, सास ले एक बार और, सास ले अब अपनी हाथ की हथेलियों को रगड़े आँखों के उपर रखें, अब अपने हाथों को घुटने के उपर ऐसे ड्रॉप कर दें, तो जब आप ये माश रब्द की चैंटिंग कर रहे थे, भ्रमर की आवाज कर रहे थे, तो इसका एफेक्ट पूरे के पूरे आपके हे हमिंग साउंड निकालते हैं, तो इससे क्या होता है, कि आपका मानसिक तनाव जो है, वो कम होता है, और जब मानसिक तनाव कम होता है, साथ ही ये अभ्यास आपको, आपकी नीद की क्वालिटी को भी इंप्रूव करने में बहुत ही हद तक मददगार है, तो जैसे से मानसि तनाव कम होगा वैसे वैसे आपकी digestive fire है वो भी improve होगी तो इस तरीके से अभ्यास आप 5 मिनट 10 मिनट जितना भी वक्त हो humming sound निकाले इस तरीके से आखे बंद करके और फिर उसके बाद कुछ देर के लिए शांत बैट जाए जब तक आपको ये इसका effect महसूस होता रहे जो हमन और observe करें कि क्या परिवर्तन या क्या बदलाव हुए है जब ये अभ्यास हो जाए तो अब हम बढ़ रहे हैं दूसरे अभ्यास की तरफ अनुलोम विलोम प्रानयाम में आपको कोई भी breath retain नहीं करना है सांस को retain नहीं करना है क्योंकि इसको हम खाना खाने के तुरंत बाद क को रोकना नहीं है जिस रेशियो में अभी मैं अभ्यास बताओं उसी रेशियो में अभ्यास करते रहें तो अब क्रॉस लेक पुजीशन को रिलीस कर दें और अपने पैरों को खोल कर इस तरीके से अपने पैरों को टैप कर लें काफी देर से बैठे रहने से कभी-कभी पै थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन आप अगर कुछ सेकेंड के लिए धीरे धीरे वजरासन में बैटना शुरू करें तो इससे भी आपका डाइजेशन जो है बहतर होगा तो अब हम इस तरीके से वजरासन में बैट कर हम करेंगे अनुलोम विलोम प्रानयाम का अभ्यास इ देखिए जब आप वजरासन में बैटते इसका एक और बेनिफिट है कि आपकी हिप जो है वो उपर है आपका घुटना जो है वो नीचे है ये मदद करता है आपका पॉस्टर करेंग करने में यानि आपकी रिड की हड़ी ऑटोमेटिकली जो है वो सीधी हो जाती है अब ज क्या होता है पिडलीनियों पर दबाव पढ़ने की वजह से यहां का कनेक्शन जो है डारेक्ली आपके डाइजिस्टिव सिस्टम से है एक बात और जब आप वजरासन में बैठे होते हैं तो आपके पैर इस तरीके से मुड़े होते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन लोवर के अपर रखे होते हैं तो आप देखेंगे कि पैरों में हलका सा सुन पन हो गया है पैर जो है आपके नम हो गये हैं जिंझनी चड़ गई है तो आपको पैर को खोलना पड़ता है तो ये आपका क्लियर इंडिकेशन है कि ब्लड सर्कुलेशन पैरों की तरफ बंध हो गया अब ये blood circulation belly की तरफ improve हुआ तो जितना अच्छा blood circulation belly की तरफ improve होका digestive fire अपने आप improve होगी और आपका digestion बहतर होगा तो ऐसे वजराशन में बैठे हुए दोनों palms को घुटने के उपर रखे हुए left हथेली से आपको वापस से चिन मुद्रा लगानी है थंब को index finger के साथ जोड लिया है इसको घुटने के उपर रख लिया है और अपनी दाहिनी हथेली से नासी का मुद्रा इस तरीके से लगाना है मुठी बना ली और छोटी वाली उंगली और उसके बगल वाली उंगली को इस तरीके से उठा लिया अब क्या करेंगे बहुत से लोग ऐसे हाथ उपर करके करते हैं अब खुल सोचिए अगर हाथ आप इस तरीके से कुछ दिर लटका रहने वे कंदे में दर्ध हो जाएगा या नहीं तो आप क्या करें कि अपने हाथ को अपनी एल्बो को कुहनी को चेस्ट के पास लेके आएं और हाथ को एकदम रिलाक्स रखें और कमरगरदन सीधी रखते हुए लेफ्ट नासी का से सास लेना है लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सास लेना है और राइट नॉस्ट्रिल से सास को छोड़ देना है फिर राइट नॉस्ट्रिल से सास लेना है और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सास को छोड़ देना है रेशियो हम 1 is to 1 का रखेंगे यानि आप जितनी सा सास आप राइत नौश्रल से लें, उतनी ही सास आप लेफ नौश्रल से छोड़ दें. इसका अभ्यास मिनिमम आप 9 round कर लें, 9 set कर लें, जिस तरीके से crappy मैंने बताया न, कि left से सास लेना, right से छोड़ना, right से लेना, left से छोड़ना इसके 9 चक्कर कर ले, minimum मैं बता रही हूँ और अगर इसका और अधिक अभ्यास बढ़ाना चाहते हैं, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट बैठे बैठे अभ्यास कर ले continuous अगर वजरासन में ना बैठ पाएं, तो थोड़े दिर वजरासन में बैठ गए, फिर से वजरासन को रिलीज कर दिया, पैरों को खोल लिया, टैप कर लिया, और फिर से ऐसे सुखासन या, cross leg position पे बैठ के अभ्यास कर लिया, फिर थोड़े दिर बाद फिर से मन हुआ, फिर से वजरासन में बैठ गए, तो चीजों को देखिए, आसान करना है, और जब आप चीजों को आसान करके करेंगे ना, तो आपका अभ्यास करने का मन भी करेंगा, आप उन चीजों से भागेंगे नहीं, अब अपनी right nostril को बंद करेंगे, अपने right thumb से, इस तरीके से, बहुत जोर से ऐसे ना, बंद कर दीजेगा, बहुत प्रेशर लगा के ऐसे नहीं, बहुत gently, बहुत lightly, क्योंकि सांस ही तो रोकना है और कुछ तो नहीं रोकना, तो इस तरीके से आपने gently lightly बंद किया, और सांस लेंगे अपनी left से, one, two, three, four, left को बंद कर लिया, right से बड़ी gently सांस बंद कर लिया, right को और left से सांस चोड़ दिया, one, two, three, four, इस तरीके से, inhale through your left, exhale right, inhale right, exhale left, inhale left, exhale right, inhale right, exhale left, inhale left, exhale right, inhale right, exhale left, सांस लेंगे अपनी बाई नासिका से, दाई से छोड़ दे, फिर दाई से सांस ले, और बाई से छोड़ दे, जितनी सांस ले सकते हैं, फिर से दाईनी नासिका से सांस ले, और बाई से छोड़ दे, फिर उसके बाद दाईनी से सांस ले, और बाई से छोड़ दे, तीन बार और इसका अभ्यास, सांस ले, अपनी लेफ नासिका से, राइट से छोड़ दे, राइट से सांस ले, और लेफ्ट से सांस को छोड़ दे, अब अपने हाथ को घुटने के ऊपर रख दे, तुरंत आखों को बिल्कुल भी नहीं, कत्ताई आखों को ना खोले, तुरंत आखों को बंद रखें, अपनी कमर गर्दन को सीधी रखें, और अपने ध्यान को अपनी नासिका के द्वार पर लाते हुए, जो कुछ भी बदलाव आप महसूस कर सकते हैं, शांत बैठे हुए इन बदलावों को जाने, एक चीज़ का आप विशेश ध्यान रखें, जब आप अनुलोम विलोम का अभ्यास करें, तो रेशियो तो इसी हिसाब से 1 to 1 का अभ्यास कर लें, लेकिन अगर आप कुछ दिनों के बाद आप इस रेशियो को बढ़ाना चाहते हैं, तो 1 to 2 के रेशियो में भी अभ्यास कर सकते हैं, खाना खाने के बाद ये अभ्यास कर रहे हैं, तो इसमें कोई भी breath retention ना करें, सासों को बिलकुल भी ना रोकें, सहज सोभाविक सासों को लेट से ले, राइट से छोड़े, राइट से ले, लेट से छोड़े, और थोड़ा और इस अभ्यास में और भी आगे जाना चाहते हैं, इसका अभ्यास देखें, लेट से सास लिया, एक, दो, तीन, चार, राइट से सास छोड़ा, एक, दो, तीन, 4, 5, 6, 7, 8 फिर से राइट से सास लिया लेट से दो गुनी सास छोड़िए जितनी सास लीती उसे दो गुनी धीरे धीरे, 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 धीरे ऐसे सास छोड़िए सास लीजिए अपनी लेट से राइट से सास छोड़ दीजिए राइट से सांस लीजिए और लेट से सांस को छोड़ दीजिए इतना आसान है इन अभ्यासों को करना एक बात का धियान रखे कभी भी खाना खाने के बाद कपाल भाती क्रिया का अभ्यास ना करे भस्तरी का प्रानयाम का अभ्यास ना करे या ऐसा कोई भी प्रानयाम जिसमें सांसों को रोपना पड़ता है या उसका effect पेट पर किसी भी तरीके से पड़ता है इन सभी अभ्यासों में आज जो हमने किया इसमें पेट पर कोई भी असर नहीं पड़ रहा है ना ही हमने किसी भी तरीके की breath retention की दोस्तों अगर आप मेरी निगरानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी online yoga classes में ये online yoga classes zoom के माध्यम से सुबह 7 बजे से 8 बजे conduct की जाती है इन online yoga classes को कोई भी join कर सकता है अगर आप beginner हैं पहले कोई कभी योग का अभ्यास नहीं किया तो हर एक practice को मैं modify करके बताती हूँ ताकि हर कोई अभ्यास कर ले अगर आप already योग का अभ्यास कर रहे हैं और अपनी practice को और deep समझना चाहते हैं और deep जाना चाहते हैं तो भी ये classes आपके लिए perfect है इसके अलावा अगर आप कोई health condition से गुजर रहे हैं जैसे diabetes है, thyroid है, hypertension, high blood pressure मोटापा बढ़ गया है, PCOD की समस्या, infertility की समस्या नीद नहीं आती, बहुत जादा तनाव है depression की समस्या, anxiety की समस्या ये classes आपके लिए highly beneficial है मैं जो existing student है, इन online yoga classes को join करके उनको बहुत सारे स्वास्ते लाब मिले है मैं चाहती हूँ आपको भी ये स्वास्ते लाब मिले अगर किसी कारण से सुबह 7 बजे से 8 बजे class आप join नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, मेरे पास एक solution है कि आप मेरे द्वारा develop किये हुए कुछ yoga courses भी join कर सकते हैं इन yoga courses को आप किसी भी वक्त कहीं भी अपनी मर्जी के हिसाब से अपने comfort के हिसाब से जब मन चाहे, जितनी बार चाहे आप अभियास करें इन courses को जब आप complete कर लेते हैं ना तो course के completion का certificate भी आप download कर सकते हैं अब इन classes और courses के बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए तो यहाँ पर मैं अपनी website share कर रही हूँ www.yogaviddshahida.com मेरी website विजिट कर लें अगर आप website नहीं विजिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर screen पर आपको ये नमबर दिख रहा है इस नमबर पर आप एक whatsapp कर दे ताकि आपको class के बारे में और courses के बारे में सारी की सारी जानकारी भेज दी जाए तो देखा आपने कितनी आसानी से मैंने आपको step by step सिखाया इन प्रानयाम का अभ्यास और कुछ और जरूरी information आपको दी ताकि आप इन प्रानयाम का अभ्यास बड़ी आसानी से कर सके अपने stress को कम कर सके अपनी नींद को बहतर कर सके अपने digestion को बहतर कर सके अगर आप चाहते हैं आपके suggest किये हुए किसी topic पे मैं future में video बनाऊं तो मुझे नीचे comment करके जरूर बताईएगा कि आप कौन से topic पर चाहते हैं कि मैं video बनाऊं मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के comment पढ़के एक बात और ये मेरा प्रायास अगर आपको पसंद आ रहा हो और ये video पसंद आई हो इस video में जो भी जानकारी दी गही है वो आपको पसंद आई हो तो please channel को subscribe कर लिजेगा इससे मुझे बहुत motivation मिलता है साथ ही इस video को भी like कर दीजेगा और अगर आप चाहते हैं इस video से आपके दोस्तों और रिष्टदार भी लाभानवित हो उनको भी benefit मिले तो इस video को अपने दोस्तों और रिष्टदारों के साथ भी खूब शेयर कीजेगा आप सभी अपना खूब खयाल रखें अपने परिवार का खूब खयाल रखें और निरंतर योग का अभ्यास करते रहें क्योंकि एक दिन योग का अभ्यास करके गायब हो जाएंगे ना तो आपको कोई भी benefit ऐस सच तो मिलने वाला नहीं है इसलिए निरंतर थोड़ा थोड़ा वक्त निकाल के योग का अभ्यास करते रहें अगली वीडियो में बहुत जल्दी मिलूंगी नमस्ते मुझ जल्दी मिलूब अभ्यास करते रहें